Hello friends, welcome to our channel. हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है योग का महत्व पर निबंध। तो फ्रेंड्स, ये निबंध हम हेडिंग्स और स्लोगन्स के साथ लिखेंगे जिससे कि हमारा निबंध और भी ज़्यादा प्रभावशाली बन सके। तो चलिए एक स्लोगन के साथ इस निबंध को शुरू करते हैं। हमारा स्लोगन है, योग करने का लो संकल्प, स्वस्थ जीवन का यही विकल्प। उसके बाद हम प्रस्तावना लिखनी शुरू करेंगे। प्रस्तावना, योग एक ऐसी क्रिया है जो न सिर्फ मनुष्य को शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रखने में उसकी मदद करती है, बल्कि आध्यात्मिक ज्ञान प्राप्त करने में भी सहायक होती है। योग के द्वारा कोई भी व्यक्ति पूर्ण रूप से निरोगी बन सकता है एवं सफल, स्वस्थ और शांतिपूर्ण तरीके से अपने जीवन का निर्वहन कर सकता है। नियमित योग करने के कई फायदे हैं, इसलिए अब विश्व भर में योग को खास महत्व दिया जा रहा है। हमारा नेक्स्ट हेडिंग है योग की उत्पत्ति। योग का जन्म प्राचीन भारत में हजारों साल पहले हुआ था। यह माना जाता है कि शिव पहले योगी या आदि योगी हैं। हजारों साल पहले हिमालय में कंटी सारोकर झील के तट पर आदि योगी ने अपने ज्ञान को महान सात ऋषियों के साथ साझा किया था। क्योंकि इतने ज्ञान को एक व्यक्ति में रखना मुश्किल था, ऋषियों ने इस शक्तिशाली योग विज्ञान को दुनिया के विभिन्न हिस्सों में फैलाया, जिसमें एशिया, उत्तरी अफ्रीका, मध्य पूर्व और दक्षिणी अमेरिका शामिल हैं। योग प्रणाली की पूर्ण अभिव्यक्ति में भारत अग्रणी है। सिंधु सरस्वती सभ्यता के जीवाश्म अवशेष प्राचीन भारत में योग की मौजूदगी का प्रमाण हैं। योग सिंधु घाटी सभ्यता, बौद्ध और जैन परंपराओं में शामिल है। सूर्य को वैदिक काल के दौरान सर्वोच्च महत्व दिया गया था और इसी तरह सूर्य नमस्कार का बाद में आविष्कार किया गया था। महर्षि पतंजलि को आधुनिक योग के पिता के रूप में जाना जाता है। हालांकि उन्होंने योग का आविष्कार नहीं किया क्योंकि यह पहले से ही विभिन्न रूपों में था। उन्होंने इसे प्रणाली में आत्मसात कर दिया और सभी पहलुओं को एक निश्चित प्रारूप में शामिल किया जिसे योग सूत्र कहते हैं। हमारा नेक्स्ट हेडिंग है योग का महत्व। कुछ सालों पहले सिर्फ आयुर्वेदिक रूप से ही योग को महत्व दिया जाता था, लेकिन वर्तमान में वैज्ञानिक रूप से भी योग को महत्व दिया जाता है। आज तो डॉक्टर भी अपने मरीजों को योग करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं क्योंकि इससे हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ती है और शरीर रोग मुक्त बनता है। इसीलिए तो योग को मनुष्य का शारीरिक और मानसिक उपचार कहा जाता है। योग करने से मनुष्य की रीढ़ की हड्डी में लचीलापन आता है।
जिससे हमारी शारीरिक स्थिति हमेशा स्वस्थ रहती है। योग हमारे अंदर ध्यान और एकाग्रता को बढ़ाता है। योग मनुष्य के शरीर को अनुशासन में लाकर तनाव और चिंता को दूर करने में मदद करता है। एक रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में करीब दो अरब से भी ज़्यादा लोग हर रोज़ योगाभ्यास करते हैं। योग त्वचा को चमकाने में भी मदद करता है, शक्ति और सहन शक्ति को बढ़ावा देता है, मन और विचार नियंत्रण में मदद करता है। योग अवसाद पर काबू पाने के लिए मन शांत रखता है, रक्त परिसंचरण और मांसपेशियों के विश्राम में मदद करता है, वजन घटाने में भी मदद करता है योग। यह सब योग के लाभ हैं। योग स्वास्थ्य और आत्मचिकित्सा के प्रति आपके प्राकृतिक प्रवृत्ति पर ध्यान केंद्रित करता है। योग सत्र में मुख्य रूप से व्यायाम, ध्यान और योग आसन शामिल होते हैं, जो विभिन्न मांसपेशियों को मजबूत करते हैं। दवाओं जो हमारे मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हैं, से बचने का यह एक अच्छा विकल्प है। योग एक बहुत ही उपयोगी अभ्यास है जिसे करना बहुत आसान है और यह कुछ गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं जो आज के जीवन शैली में सामान्य हैं, से भी छुटकारा पाने में मदद करता है। हमारा नेक्स्ट हेडिंग हम लिखेंगे yog diwas। योग से दुनिया के हर व्यक्ति को लाभ होना चाहिए, ऐसा भारत का लक्ष्य है। इसीलिए भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 21 जून 2015 के दिवस को अंतर्राष्ट्रीय yog diwas के रूप में मनाने की घोषणा की थी, जिसमें पहली बार लगभग विश्व के एक सौ बानवे देशों ने विश्व yog diwas मनाया था। इसी दिन भारत की राजधानी दिल्ली में करीब पैंतीस हजार नौ सौ पिचासी लोगों ने एक साथ योग किया, जिसमें चौरासी देशों के प्रतिनिधि मौजूद थे। उपसंहार, मनुष्य को हर तरह से सुखी रखने में योग अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। योग करने के अनगिनत फायदे हैं। योग मनुष्य के शरीर को स्वस्थ रखता है एवं मन को पवित्र रखता है। योग एक अद्भुत क्रिया है जिसके द्वारा मनुष्य अपने मन और मस्तिष्क को नियंत्रण में रख सकता है। वहीं आज जिस तरह की मनुष्य की जीवन शैली हो गई, उसमें योग के माध्यम से ही संतुलन बनाया जा सकता है। प्रतिदिन 20 से 30 मिनट योग आपके शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक स्वास्थ्य के बीच संतुलन को बढ़ावा देने के द्वारा आपके जीवन को हमेशा के लिए बदल सकता है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप योग का महत्व पर निबंध लिख सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।